आज हम लोग बात करेंगे आईलिट टूचिंग की आई की टूचिंग की बहुत लोगों के आईस की ब्लिंकिंग होती है और वहाँ इससे परिशान रहते हैं और यहाँ एक ऐसी समस्या है जो गंभीर विश्य भी गंभीर रूप भी ले सकती है तो यहाँ एक समस्या है जिसकी आज हम लोग चर्चा करेंगे सबसे पहले साथियों जान लेते हैं कि यहाँ ब्लिंकिंग ओफ आईस होती क्या है आपकी पलक जपक रही है तो यह क्या होता है और आगे आपको क्या नुकसान इससे हो सकता है ब्लिंकिंग ओफ दा आईस साथियों तीन तरह की होती है पहली होती है टुचिंग ओफ आईस पहली एक जो इसका क्लैसिफाई होता है वहाँ होता है मायो कीमिया यानि टुचिंग ओफ आईस यहाँ सबसे कॉमन इस सिती है जो हम लोग अपने आस पास पाते हैं कि एक आग की उपर किया नीचे की पलक बिलिंग करती है इन्वलइट्री बिलिंग करती है आपके कंट्रोल के बिना बिलिंग करती है इसको कहते हैं मायो कीमिया यानि की टुचिंग ओफ औट आईस दूसरी कंडिशन जो एक खतर्णा कैस्धिती तक आपको ले जाती है वहाँ होती है आपकी Benign Essential Bifleros Pass इसमें साथियों आपका दोनों आईस काफी बिलिंक करती है और ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है फिर वो बिल्कुल जिसे कहते हैं जाम स्थिर हो जाती है और फिर वहाँ खुलने तक में दिक्कत होती है यहां एक क्रॉनिक मेडिकल कंडिशन होती है और तीसरी स्थिति जो बिलिंकिंग ऑफ आइस में होती है उसको कहते हैं हमी फेशल इसमें यह होता है हमी मींस हाफ फेशल मींस फेश आधे फेश की मसल्स और प्लस आग की मसल्स टुच करने लगती है तो आपके पूरे आधे face की muscles में twitching आने लगती है यहाँ तीन conditions होती हैं आपकी blinking of the eyes में बात कर लेते हैं साथियों symptoms की symptoms हमने आपको जैसा बताया या तो आपकी एक eyelid involuntary dropping हो रही हो या दोनों eyelids की dropping हो रही हो किसी के या फिर आपके face की muscles और plus eyes की एक तरफ की twitching हो रही हो तो यही symptom होते हैं biflaro spasm के यानि की आपके blinking of the eyes के इसके कारण की बात करने साथियों biflaro spasm यानि की twinkling of the eyes twitching of the eyes का सबसे important cause है आपके basal ganglia का derainment अगर आपके basal ganglia में derainment होता है तो आपके यहाँ spasm होता है यहाँ एक संभावित कारण है biflaro spasm का इसका exact कारण आज तक scientist को known नहीं है बाकी weakness होना, कमजोरी होना, खून की कमी होना यहाँ सब भी indirectly आपके biflaro spasm यानि blinking of the eyes में result करते हैं बहराब समस्या है तो उसका समधान हैं हम आपको बताते हैं इसी 10 कारण होमियोपैतिक दवाएं जो आपकी है involuntary blinking of the eyes को ठीक करके आपको समाज में जो आपकी अवेलना होती है उससे आपको रोकेंगे दवाएं बताने से पहलों यह बताना चाहेंगे सातियों कोई भी दवा को सल्थी की सक से पूछे भीना मत लीजेगा चलते हैं सातियों सफर पे जिस पे आपको बताते हैं आपकी आँखें फड़कने की blinking of the eyes की biflaro spasm की 10 कारगर होमियोपैतिक दवाएं नमबर एक दवा सातियों जो होमियोपैति में biflaro spasm को ठीक करने की आपकी blinking of the eyes को ठीक करने की है वहाँ अगैरिकस मस्केरिस आप अगैरिकस वन येम पावर में बलकि मैं काओंगा वन येम नहीं 200 पावर में 200 बूंद आप दिन में तीन बार ले लिजे आप पाएंगे की कुछ वक्त करने के बाद आपकी blinking of the eyes कम होने लगी और आपको आराम मिलने लगा एक साथियों बहुत कारकर दवा है आई ब्लिंकिंग की नमबर एक दवाओं में सामिल है आई ब्लिंकिंग की वहाँ है एपिस मेलिफिका जब भी आपकी duping of eyelids हो, eyelids आपकी involuntary गिर रही हैं तो apis बहुत अच्छा काम करती है इसका symptom है आपको प्यास न लगती हो आप कैसे चुबहन दे से बरहिया काटने पे होती है इस तरह की चुबहन सरीर में महसूस होती हो अगर इस तरह की symptom आप में हो या अर्टिकेरिया आपको रहा हो या हो इस तरह की symptom अगर आप में हो तो apis smell आपकी drug of the choice हो सकती है आपकी blinking of the eyes को रोकने के लिए एक स्थिती साथियों आती है जब आपके आखें involuntary twitch करती है उसमें आती है कि आपको weakness बहुत होती है अगर आपको बहुत कमजोरी है फटीग है और आपकी eyes twitch कर रही है ब्लिंग कर रही है तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है जिनकम metallicum आप जिनकम met 30 power में 2-2 बून दिन में 3 बार ले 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 इस दवा से आपकी आपकों का फड़कना आपका यहां जो involuntary twitching है यहां खतम हो जाएगी आपकी कमजोरी दूर हो जाएगी और आप ठीक हो जाएंगे एक स्थिति आती है साथियों कि आपके पढ़ने लिखने के बाद eyes blink करने लगी अगर पढ़ने लिखने के बाद eyes blink करने लगी तो उस स्थिति को ठीक करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दवा है crocus आप crocus 30 दो दुबून दिन में 3 बार ले सकती है यहां दवा आपकी eye blinking को भी रोकेगी जो पढ़ाई करने के बाद इस eye strain के बाद आपके blinking शुरू हो जाती है एक साथियों स्थिति आ सकती है किसी के सामने कि आपकी eyes twitch कर रही है blink कर रही है involuntary और आपको vision blurred हो गया आपका जो eyesight है वो धुनली हो गई आपको चीछें धुनली दिख रही है तो गर यहां स्थिति है कि आपका vision blurred है आपकी eyesight धुनली महसूस हो रही है और आपको eyes की twitching हो रही है तो उस स्थिति को ठीक करने की blood vision को ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दबाए phytostigma आप फाइटो स्थिग्मा 30 पाव में दो दो बुन दिन में तीन बार एक पार लेकर देखें आपको lab मिलेगा इस condition में और आपका blood vision भी खत्म होगा एक स्थिति सातियों आती है कि आपकी eyes में twitching हो रही हो और आपको धूप से आखों में चमक लगती हो तो अगर यह स्थिति है कि आपको आखों से धूप में चमक लग रही है और आपके twitching of the eyes हो रहा है तो उस स्थिति को ठीक करने की हुमियोपैथियों बहुत कारगर दभाए यूफ्रेशिया ओफिस्नेलिस आप यूफ्रेशिया 30 पावर में दो दुबून दिन में तीन बार ले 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 आपका यहाँ जो फोटो फोबिया है आखों में चमक हैलाइट की यहाँ भी खत्म हो जाएगी और आपकी यहाँ जो ट पिलिपसी हो और उनकी आइस बिलिंक करती हो तो उसस्तिती में पिलिपसी को ठीक करने और आइस को ठीक करने की बहुत कारगर दभाए काली बाइक्रोमियम अब बाली काली बाइक्रोम 30 पावर में दो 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 बून दिन में तीन बार ले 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 आपकी आई बिलिंकिंग भ कि जब आपको लिखने पढ़ने में आइज में टूचिंग होती हो तो सिस्थिति को ठीक करने की हुमियोपैथि में बहुत कारगर दवा है कोडिनम आप कोडिनम 30 पावर में 2-2 पून दिन में 3 बार ले सकते हैं यहाँ दवा आपको टूचिंग के आपकी आइज को खतम करेगी और आपको लिखते पड़ते टाइम जो दिक्कत होती है वहाँ भी स्वता ही समाप्त हो जाएगी एक स्थिति आती है साथियों आपकी आइज बिलकुल ट्राइ हो गई हो और आपकी आइज में टूचिंग हो रही हो अगर यह स्थिति आप में है कि आपकी आइज ट्राइ हो गई हो और आइज में टूचिंग हो जब आपके बहुत ज़्यादा नर्वसनेस हो उस समय भी आपकी आँख फड़कने लगती है तो अगर यह स्थिति हो कि आपके बहुत ज़्यादा नर्वसनेस है और आपकी आँख फड़क रही है तो उस इस्सिति को ठीक करने की होवियो पैती में बहुत कारगर दवा है Lycopodium Clevitum आप Lycopodium 35 में दो दो बून दिन में भाद ले सकते हैं यहाँ दवा आपकी आग के फड़कने को भी रोकेगी और आपकी nervousness को भी खत्म करेगी एक इस्सिति सातियों आती है कि आँक में इत्ता तकलीफ है कि इसको उठना ही मुश्किल है तो अगर तकलीफ बहुत जादा है मतलब काफी जिसे कहते हैं वो second stage में benign essential biflero spasm आपको हो गया है कि आँक उठना ही मुश्किल है तो इस इस्सिति को ठीक करने की हुम्योपैती में बहुत कारगर दवा है मर्सॉल आप मर्सॉल थाटी पाव में दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं जहां दवा आपके biflero spasm को खतम करेगी ice की touching को खतम करेगी और आपको सामान करेगी एक इस्सिति सातियों आती है कि जब आप सुबा उतते हैं तो उस वखत आपकी आपकों में touching बहुद जादा होती है आपों की पलकें उठा नहीं पाती है तो अगर यह ashes स्सिति आप में है कि सुबा के वक्ट आपके touching बहुद जादा हो रही है और आपकों में जलन हो रही है तो उस इस्थिती को ठीक करने की हुम्यूपेती में बहुत कारगर दबा है सल्फर आप सल्फर वानियम की तीन खुराग पच-पच मिट के फासले पर वीकली ले लें आपके आपकों की टुचिंग भी खतम हो जाएगी और आपकी यहाँ तकलीफ भी चली जाएगी एक इस्थिती साथियों किसी के सामने आ सकती है कि आपकी शाम हुई और आपकी पलकें छपकने लगी गिनने लगी तो अगर यह स्थिति हो कि शाम के वक्त आपकी आईलिट्स में टुचिंग बहुत जादा शुरू हो जाती हो और रात तक रहती हो तो उस स्थिति को ठीक करने की हुमियोप्ति में बहुत कारगर दबाए ही परसल्फूरिस आपकी शाम और रात के वक्त होने वाली टुचिंग भी खतम हो जाएगी और आप इस समस्थ्या से पूरी तरह इस दवा से निजात पाजाएंगे एक साथी व Bahn structure असकती किसी के सामने की आपकी आँक की पलकों में बहुत जलं हो रही हो और आपकी आछें तुच हो रही हूँ तो अगर यहाँ इस प्रसल्फूरिस क्या आपके 있죠 में बुढर्निंग हो रही हो और आपके आइस में डिचिंग हो रही हो तो उसको ठीक करने की हुमिपटी में बहुत कारगर दभा है cялरिया कार्बोनिकम यहां रए सकते हैं यह तवा आप के फड़कने को भी रोकेगी और आपको ठीक करेगी ये सातियों को दवाएं थी आपकी इस समस्या की जिसमें की आपकी आइस प्लिंक होने की इन्वालेंटरी समस्या है दवाएं सातियों ये बहुत कारगर हैं लेकिन निवेदन करेंगे कि कुसल चिकिसक से पूछे भी न यहाँ दवा न लीजिएगा आपको पताना चाहेंगे कि अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो आप हमें वाट्सैप और यूट्पे अपनी क्वेरी लिख सकते हैं वीडियो सातियों आपसे निवेदन करेंगे अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शियर कींगे आपने चैनल को सब्स्राइब कीजेगा और बेल आइकन को प्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो योही प्राप्ट करते रहिएगा आपका साथियों हमारे साथ इती देर रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कंपा सबसे प्राप्ट धन्यवा अजर था आपका साथिप्स कर दो कर दो